प्रेम सनातन। नमस्कार मित्रों, PREM SANATAN TV में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे नरक चतुर्दशी की, यानी नरक चौदस। नरक चौदस को बेहद महत्वपूर्ण त्यौहार माना जाता है, लेकिन आमतौर पर लोग सिर्फ शाम को एक दीपक जलाकर इतिश्री कर लेते हैं। लेकिन आज हम आपको बताएंगे कि नरक चौदस को अगर आप विधिवत और शास्त्रों के अनुसार पूजा करते हैं तो निसंदेह ये नरक चौदस न सिर्फ आपको सौंदर्य और चिर यौवन देगा, बल्कि आपको अकाल मौत से भी बचाएगा। यही नरक चौदस आपको नरक जाने से बचाएगा। इसी नरक चौदस में आप अष्ट सिद्ध और नौ निधि प्राप्त कर सकते हैं, यानी एक साथ सब कुछ प्राप्त करने का ये सुअवसर है नरक चौदस। क्योंकि नरक चौदस को हम यम देवता की पूजा करते हैं और अगर हमने यम देवता को प्रसन्न कर लिया तो मानिए कि न हम नरक जाएंगे और न ही अकाल मौत का भय रहेगा। वहीं भगवान श्री कृष्ण की भी हम पूजा इसी दिन करते हैं और भगवान श्री कृष्ण की पूजा करके मनोवांछित कामनाएं पूर्ण कर सकते हैं। हनुमान जी का जन्मदिन आज ही के दिन हुआ था, इसीलिए हनुमान जी को प्रसन्न करके हम अष्ट सिद्धि और नौ निधि प्राप्त कर सकते हैं। यहाँ तक वामन देव की भी पूजा आज ही की जाती है, यानी एक साथ इतने सारे देवताओं को प्रसन्न करने का सुअवसर होता है नरक चौदस। हम अपनी बात शुरू करें उससे पहले आपसे निवेदन, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन को दबा दें। नरक चतुर्दशी को हम यम की पूजा करते हैं। इस दिन आप आटे का चार मुखी दीपक बनाकर उसमें तेल भर दें, फिर घर के सबसे बड़े व्यक्ति के नाम पर उस दीपक को जलाकर पूरे घर में उसे घुमाएं और फिर घर के मध्य भाग यानी कि आंगन में उसे रख दें। और याद रखें, दीपक की जो बाती हो वो दक्षिण की तरफ होनी चाहिए। घर के मुख्य द्वार पर भी आप दीपक जलाएंगे और घर के सबसे पीछे वाले भाग में भी आप दीप प्रज्वलित करेंगे। ऐसा करने से यम प्रसन्न होते हैं। और इसी दिन प्रातः स्नान के समय आप जल में थोड़े से काले तिल डालकर तीन बार यम देवता को और तीन बार अपने पितरों को तर्पण करें। ऐसा करने से आप अकाल मौत टलती है और नरक जाने से भी आप बचते हैं।
ये भी कहा जाता है कि अगर आप नरक चतुर्दशी को प्रातः शरीर पर पहले तेल लगाएं, फिर सुगंधित द्रव्यों से तैयार किए गए उपटन लगाकर स्नान करें तो आपको चिर यौवन प्राप्त होता है, सौंदर्य निखरता है। खासकर अगर आपके शरीर में किसी भी प्रकार का चर्म रोग है तो यह क्रिया आप जरूर आजमाएं। आज के दिन वामन देवता ने राजा बलि से तीन कदम भूमि मांग ली थी, इसीलिए वामन भगवान की भी आज पूजा होती है। शास्त्र कहते हैं कि कार्तिक की कार्तिक की चतुर्दशी को ही हनुमान जी का जन्म हुआ था, इसीलिए हनुमान जन्मोत्सव के इस दिन यदि आप हनुमान जी की आराधना करते हैं, पूजा करते हैं, उन्हें लड्डू का भोग लगाते हैं, घी का दीपक जलाते हैं, तो मान के चलिए एक अष्ट सिद्ध और नवनिधि उनसे प्राप्त कर सकते हैं। अब सवाल है कि कार्तिक की इस चतुर्दशी को नरक चौदस क्यों कहा जाता है? कथा है कि द्वापर में नरकासुर नाम का एक बलशाली अत्याचारी असुर था, जिसने सोलह हजार स्त्रियों को अपने महल में बंदी बना रखा था। भगवान कृष्ण की पत्नी सत्यभामा को उन स्त्रियों की पीड़ा देख, देखी न गई। तब उन्होंने नारायण से उनकी मुक्ति का और उद्धार की कामना की। भगवान श्री कृष्ण ने नरकासुर का आज ही के दिन वध करके उसकी कैद से सोलह हजार स्त्रियों को मुक्त कराया था। कहते हैं कि मुक्त हुई स्त्रियों को जब उनके परिवार ने स्वीकार नहीं किया तो भगवान श्री कृष्ण ने उन्हें अभिभावक के रूप में अपना नाम दे दिया था। तब से कार्तिक पूर्व कार्तिक चतुर्दशी को नरक चौदस के रूप में मनाया जाता है। कहते हैं कि इस दिन भगवान श्री कृष्ण का पूजन करने से मनोवांछित कामनाएं प्राप्त होती हैं। कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो नरक चौदस एक वह पर्व है जिस दिन यम की पूजा करते हैं, हनुमान जी की पूजा करते हैं, वामन देव की पूजा करते हैं और भगवान श्री कृष्ण की पूजा तो करते ही करते हैं। तो कुल मिलाकर नरक चौदस को हमारे बताए गए उपयोग प्रयोगों के तहत आप पूजा करें, भगवान को प्रसन्न करें, घर में दीपक जलाएं, आपको मनोवांछित कामनाएं पूर्ण होंगी। हम फिर मिलेंगे किसी नए कार्यक्रम के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।
PREM SANATAN TV को सब्सक्राइब करें, हमारे कार्यक्रमों को लाइक करें और शेयर करें।